हेलो गाईस तो कैसे हो क्या चल रहा है तो आपका मेरी चेनल में स्वागत है तो आज के वीडियो में हम रिवीव करेंगे 2016 की तेलगु लेंग्वेज पॉलिटिकल एक्षन थ्रिलर फिल्म अटेक का जिसको हिंदी डव वर्जन में नाम दिया हुआ है जुल्मी सितमगर फिल से गुरुराज का बड़ा बेटा यानि की काली जिसका रोल प्ले कर रहे है जगपती बाबू वो काफी अपसेट हो जाता है वो पूरी तरह से तूट जाता है और उसके बाद वो डिसाइड करता है कि वो अपने पिता के मडरर को ढूंडेगा और उससे बदला लेगा लेक और वो डिसाइड करता है कि वो एक काउंटर अटेक में अपने पिता और अपने भहिया के किलर्स को मारेगा और पूरी तरह से रिवेंज लेगा तो फिल्म की कहानी में बाकी यही दिखाया गया है कि रादा किस तरह से इस सिचुएशन को हैंडल करता है और किस तरह से को पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी इस फिल्म के राइटर डाइरेक्टर यानि की राम गोपाल वर्मा है जिनका स्टोरी आइडिया और जिस तरह से फिल्म को स्टार्ट किया हुआ था वो बढ़िया था वो हमें एक थ्रिलर में सुस करवा था है और उस सिक्वांस को जि निन थे सिक्वांस ते जिसका एकशी कंभी बेकार नजर आ रहा था उस बेकार नजर आने की वज़ह यही इकि वह सभी सिक्वांस उतने convince नजर नहीं आ रहे थे और वहाँ पे हमें clarity भी नहीं मिल पा रहे थी जिस तर से revenge drama दिखाया हुआ है उसके पीछे कौन है इसके अलाव जिस तर से character को characterization क्या हुआ है character का development क्या हुआ है उन सभी चीजों में काफी ज्यादा time लिया हुआ है और राम गोपल वर्मा ने काफी सारे bad guys को हमारे सामने pace किया हुआ है अब बात कर लेते सिनेमेटोग्राफी की तो इस film की सिनेमेटोग्राफी काफी top notch वाली देखने को मिलेगी जिस तर से crime backdrop को हमारे सामने pace किया हुआ है वो काफी बढ़िया नजर आ रहा था उसको अची तर से showcase किया हुआ था जैसे कमी ने आपको अभी फिल्म की कहानी बताई तो उससे आपको अंदाजा लगी गया होगा कि फिल्म की कहानी का आइडिया काफी पूराना था आपने पहली की movies में देखा हुआ होगा सभी बाते routine नजर आ रहे होगी लेकिन इसमें जिस्ता से एक crime बेकड्रोप और साथी में एक old city वाला बेकड्रोप दिखाया हुआ है वो सभी चीजों का setup काफी बढ़िया create किया हुआ था और साथी में उन सभी चीजों के ओपर जो camera वर चलता है वो काफी सुपब नजर आ रहा था खास करके फिल्में जो aerial shots दिखाये हुए वो काफी सांदर नजर आ रहे थे उन सभी aerial shots में जो old city दिखायी हुए उसको अच्छी तरह से काफी well तरीके से showcase करके दिखाया हुआ है अभी मैंने आपको बताए कि फिल्म का screenplay काफी confusing और disaster तो थाई जिसमें काफी ज़्यादा character enter होने की वज़य से हम confused हो जाते लेकिन इसके अलावा editing भी उतनी बकवास नजर आ रहे थे हाँ फिल्म की कहानी दो घंटे कम में दिखाई गई है लेकिन फिर भी आपको कहीं इसे sequence देखने को मिल जाएंगे जिसे आसानी से edit किया जा सकता था अब बात कते फिल्म की performance की तो मनोज मंचू जो एक सांदर performance डिलिवर कते होए नजर आते वो अपनी performance से फिल्म के savior साबित हुए उनकी performance काफी balance और mature नजर आ रही थी उन्होंने decent way में अपने role को approach किया हुआ है मनोज मंचू अपने role के साथ हमें आसानी से connect कर ले थे और जिस तरह से उन्होंने climax sequence में अपने काम को दिखाया हुआ है वो पूरी तरह से उनके character के साथ बढ़या तरीके से suit कर रहा था प्रकास राज जो फिल्म एक gamey appearance के role में दिखाये देंगे और उन्होंने अपना काम decent तरीके से निभाया हुआ है जगपती बाबु जिन्होंने काफी बढ़ा role play किया हुआ है और उनका वो role उन्होंने अच्छी तरके से निभाया हुआ है वाडे नवीन जो गुरु राज की दूसरे बेटे का किरदार निभाते हुए नजर आएंगे और उन्होंने अपना important role काफी बढ़या तरीके से निभाया हुआ है उनका performance काफी सुपब नजर आ रहा था इसके अलाव फिल्में आपको एक विलन के तोर पे अभी मन्यू सिंग देखने को मिलेंगे वो फिल्में काफी सीली नजर आ रहे थे उनका किरदार काफी repetitive भी नजर आ रहा था कुनम को और जिनका character काफी loud रखा गया था और उनका वो loud character काफी over the top नजर आ रहा था और वो काफी weird भी नजर आ रहा था सुर्वी जो फिल्म के lead actor से उनको उतना role नहीं मिला हुआ है उनका screen presence काफी कम नजर आ रहा था उनका use पूरी तरसे फिल्में बढ़या तरकी से नहीं किया गया है फिल्म के climax के आखरी के जो 5-7 मीड थे आपको ऐसा मेसूस होगा कि फिल्म का भी आधा गंटा बाकी है इतने level पे फिल्म को खिचा हुआ है उसको उतने detail के साथ क्यों दिखाया और उतने detail के साथ क्यों पेक अब किया वो सबी चीजे राम गोपल वर्मा की सिवाग कोई दूसरा नहीं बता सकता उसकी जरूरत नहीं थी तो में दोजा सोला की तेलगू लेंग्वेज एक्सन पोलिटिकल थ्रिलर फिल्म अटेक जिसका हिंदी डव वर्जन यानकी जुल्मी सितमगर को 5 out of 10 की रेटिंग देता हूँ फिल्म में मंचू मनोच का जो सिंसियर परफॉमंस था सिंसियर एफट थी वो आपको जरूर इंप्रेस कर जाएगी लेकिन मंचू मनोच के परफॉमंस के अलाव फिल्म में दूसरा कुछ भी नया देखने को नहीं मिलता है अगर आप मंचू मनोच के बहुत बड़े फैन हो या तो फिर उनकी परफॉमंस देखना चाते हो तो ये फिल्म देख सकते हो otherwise इस फिल्म को skip किया जा सकता है तो बस guys आज की रिवी में इतना ही था I hope आपको ये रिवीव पसंद आया होगा अगर रिवीव पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और से जरूर कीज़ेगा और फिल्म देखते हो तो फिल्म देखने के बाद हमें कमेंट करो कि आपको ये फिल्म कैसी लगी तो और बेसे नहीं साथ इनन मूवी के हिंदी रिवी के लिए अपकमिंग साथ इनन मूवी के अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा ठेंक्यू